इस वीडियो में आज हम आपको कुछ ऐसे इलाज बताएंगे, घरेलू उपचार बताएंगे, जिनसे आप प्रिमेच्री और एजैकुलेशन, यानि शिखर पतन को ठीक कर सकते हैं, तो वीडियो में अन तक बने रहें और वीडियो से लाब उठाएं, तो पहला उपाय है प्रबद्रक और शहद को साथ में इस्तमाल किया जाता है, तो यह एजैकुलेशन का टाइम को बढ़ा देती है, और साथ ही साथ आपके जो पैनाईल एरिया में ब्लेड फ्लो को बढ़ाता है, जिससे जो प्रिमेच्री जैकुलेशन के प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल ठीक होने लगती है, तो आप इसका यूज कर सकते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन है गार्लिक लहसुन, लहसुन जो हमारी किचन में पाया जाता है, यह भी पैनिस में ब्लड फ्लो को बढ़ाने में वहत हैल्फुल है, तो आप क्या करें, दो चार क्लॉफ्स मतलब दो चार इनक मसाज भी कर सकते हैं, इससे आपकी पैनाईल एरिया में जो है, वो हीट प्रॉप बढ़ेगी, तीसरा है अश्वगंधा, अश्वगंधा की रूट्स आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगी, उसको आप लाके सुखा कर उसका पॉडर बेंडर में कर सकते हैं, और उस में आप इसमें देशी घी भी एड़ कर सकते हैं, और जब आप इसको यूज करते हैं, तो यह भी प्रिमेचेर जगरेशन, यानि शीगर पतन की प्रॉब्लम में उसको ठीक करता है, तो आप इन चीजों को जरूर अपना है, और एक बहुत ही खास, जो अब मैं बताने जा तब रहा हूं, वो है देट्स, जिन्हें हम खजूर कहते हैं, बहुत अच्छी घीजा है, जिसको आप ले सकते हैं, इसको भी आप दूध में पका कर ले सकते हैं, बहुत अछा स्वाद हो जाता है, दूध का भी, साथ में zar questão भी देशी घी या फिर आप गशर भी इसमें और अच्छे टेस्ट करने के लिए तो और यह जो भी चीजें हैं यह यूज करनी है आपको रात में आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में